हेलो फ्रेंड्स, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बचे हुए कपड़े से blouse बनाना। जैसे कि इस कभी-कभी सूट में हमारा बच जाता है, कभी ज़्यादा होता है कपड़ा तो वहाँ से हमारा एक blouse के लिए कपड़ा बच जाता है, लेकिन वहाँ पे हमें टुकड़ी टुकड़ी में बचता है तो हमें समझ नहीं आता है हम कैसे blouse बनाएं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि हम अगर बच जाता है कपड़ा, टुकड़े टुकड़े होते हैं, तो वहाँ से भी blouse हम लोग बना सकते हैं। तो देखो ये इस तरह से ये मेरा एक टुकड़ा है, तो इसका क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे से स्लीव्स निकाल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारी स्लीव्स आ जाएगी। देखो यहाँ से हमारा ना तो फ्रंट पार्ट आ सकता है और ना ही बैक पार्ट, तो यहाँ से हम अपनी स्लीव्स निकाल लेंगे। तो इसको अभी साइड में रखते हैं और ये जो छोटे छोटे टुकड़े हैं ना, तो यहाँ से हम अपनी हुक पट्टी, आई पट्टी वगैरह ये सब छोटे छोटे टुकड़े निकाल लेंगे। अभी इनको भी साइड में रख देते हैं। आप देखते हैं यहाँ पे कितना कपड़ा बचा है। तो देखो ये है हमारा इतना कपड़ा, सिर्फ यहाँ से हमारा बैक पार्ट आ सकता है, तो ये हमारा बैक पार्ट हो जाएगा, ठीक है। और जो ये कपड़ा बचा हुआ है इसका मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हमारे छोटे छोटे दो टुकड़े हैं, तो इसका हम फ्रंट पार्ट बनाएंगे। तो कैसे बनाएंगे, देखो बीच से हमें फ्रंट पार्ट कट करना होता है, जहाँ से हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाते हैं ना, तो वहीं से हमको इस तरह से एक एक पल्ला, वहाँ पे हमारे फ्रंट पार्ट में दो पल्ले बनते हैं, तो वहीं से हम दो पल्ले यहाँ ये निकाल लेंगे, क्योंकि ये छोटे छोटे टुकड़े हैं, तो यहीं से हम अपना फ्रंट पार्ट निकाल लेंगे। तो इसकी कटिंग कैसे करते हैं वो से चलो सीखते हैं। इस तरह से इसको रखना है। ये जो हमारा कटा हुआ कपड़ा है ना, इसको बिल्कुल मिला के रखना है इस तरह से, ठीक है। अब इसको रखने के बाद ये जो हमारा फ्रंट पार्ट बैक पार्ट वाला कपड़ा है इसको भी ले लेंगे, साथ में ही कटिंग करेंगे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की, दोनों की अलग अलग नहीं करेंगे। तो इसको ऐसे रखना है डबल फोल्ड करके। तो ये देखो इस तरह से ये हमने रख लिया है। अब इसको रखने के बाद ये जो हमारे छोटे छोटे टुकड़े थे ना फ्रंट पार्ट वाले, तो इनको हम क्या करेंगे, ऐसे रखेंगे, इस तरह से रख लेंगे और ऐसे बराबर से रखेंगे। तो देखो ये हमारा बैक पार्ट है और ये फ्रंट पार्ट है। तो बैक पार्ट को हमको इससे फ्रंट पार्ट से एक इंच छोटा लेना होगा, तो वो हम लंबाई बाद में उसकी कट कर लेंगे। अभी हमको इसको अच्छे से बराबर से रखना है इस तरह से। अब हमने क्या करना है, देखो पहले तो ऊपर की साइड से हमारा कपड़ा बराबर नहीं है, तो इसको पहले बराबर करने के लिए एक लाइन खींच देंगे। अभी इंची टेप का यूज नहीं करेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पे एक लाइन खींच दिया है, ठीक है। अब ये लाइन खींचने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपनी लेंथ निकालेंगे। तो लेंथ के लिए हमें इंची टेप की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब हम इंची टेप लेंगे और यहाँ से जो हमने ये लाइन खींची है यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे और नीचे की तरफ हम अपनी लेंथ लेंगे। तो देखो लेंथ हमको कितनी लेनी है, जैसे कि हमको blouse जितना बनाना हो उसमें से डेढ़ वो सॉरी ढाई इंच हमें फ्रंट पार्ट में प्लस करना है। तो जैसे कि मुझे यहाँ चौदह इंच का blouse बनाना है तो ढाई इंच हम यहाँ पे प्लस करेंगे तो साढ़े सोलह इंच आएगा। तो इस तरह से हमें यहाँ पे साढ़े सोलह इंच पर एक निशान लगा लेना है। तो अब क्या करेंगे, बस यहीं से एक लाइन खींच लेंगे वहां तक।
तो देखो, ये हमने एक लाइन खींच ली है और ये लाइन खींच ली है। तो ये बीच का कपड़ा हमारा लेंथ का है, ठीक है? अब ये लंबाई है जो तो बस अब हम क्या करेंगे, यहाँ से कपड़े के बंद भाग से हम ढाई इंच पर गले के लिए निशान लगाएँगे। देखो, ये अभी हमारा कपड़ा आगे का बराबर नहीं है ना तो इसको बराबर करेंगे। बाद में जब हम इसको पूरा कट कर लेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा नहीं जाएगा, ये सिर्फ़ जो हमारे कटे हुए कपड़े इधर लटक रहे हैं ना तो बस इनको कट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो सूत बढ़ा लेंगे, ठीक है? सूत किसे बोलते हैं? ये जो हमारे इंचेस के बीच में एक लाइन होती है ना, इन्हें हम एक सूत बोलते हैं और तो यहाँ पे हम दो लाइन बढ़ाएँगे तो दो सूत हो गया, ठीक है? तो दो सूत हम यहाँ पे बढ़ा लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे हमें एक लाइन खींच लेनी है, निशान लगाना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमको इसकी लेंथ गले की लेनी है तो गला, गले की लेंथ आपको जितनी भी रखनी है उसमें से हाफ़ इंच प्लस कर लीजिएगा। जैसे कि मुझे यहाँ छः इंच लेंथ रखनी है तो साढ़े छः इंच पर यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे। तो देखो, ये हमने यहाँ पे एक लाइन खींच लिया है। इसके बाद इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे और यहाँ पे हाफ़ इंच पर निशान लगाएँगे और गोलाई दे देंगे अपने गले पे। तो देखो, इस तरह से ये हमने यहाँ पे गोलाई दे दिया है। अब इतना करने के बाद हम अपने कपड़े के बंद भाग से शोल्डर के लिए निशान लगाएँगे। तो ये हम पाँच इंच पर निशान लगाएँगे शोल्डर के लिए। और ये निशान लगाने के बाद अब हम नीचे की तरफ़ आर्म होल के लिए निशान लगाएँगे। तो आर्म होल हम साढ़े छः इंच लेंगे। अगर हाइट बहुत ज़्यादा छोटी है तो फिर आप छः इंच लीजिएगा, नहीं तो नॉर्मल हम साढ़े छः इंच पर ही निशान लगाते हैं इस तरह से। तो ये हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगा लिया है। अब इधर साइड एक बॉक्स बना लेंगे। तो देखो, इस तरह से ये हमने यहाँ पे लाइन खींच लिया है और एक बॉक्स बना लिया है। अब इतना करने के बाद हम अपने आर्म होल को डाउन करेंगे तो यहाँ पे हम बैक पार्ट में दो इंच पर करेंगे और फ्रंट पार्ट में डेढ़ इंच पर। तो इस तरह से यहाँ पे हमें लाइन खींचना है और हाफ़ इंच यहाँ पे निशान लगाना है और यहाँ पे ऐसे ही गोलाई कर लेनी है। तो देखो, इस तरह से ये हमने यहाँ पे गोलाई कर लिया है। इसके बाद अब हम यहाँ पे सीने का नाप लगाएँगे। तो जितना भी आपका चेस्ट है, चेस्ट का चौथा भाग कर लेना है और यहाँ पे निशान लगा लेना है। जैसे कि मैं 40 इंच का blouse बना रही हूँ तो यहाँ पे हम 10 इंच लेंगे 40 इंच का 10 इंच आएगा हाँ चौथा भाग पे। तो यहाँ पे हमने निशान लगाया और दो इंच हमें मार्जिन ले लेनी है। तो ये हमने ले लिया मार्जिन और ये लाइन हमारी जहाँ तक जा रही है, इसको पूरी लंबी इस तरह से खींच लेना है। अब हम क्या करेंगे, नीचे की साइड कमर का निशान लगाएँगे। तो कमर है हमारी साढ़े नौ इंच चौथा भाग में तो ये निशान लगाएँगे और दो इंच यहाँ पे प्लस कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने यहाँ पे निशान लगा लिया है। अब क्या करेंगे, ये निशान से ऊपर तक एक लाइन बना लेंगे और ये निशान से यहाँ तक एक लाइन खींच लेंगे। तो बस यहाँ पे हमें एक लाइन बना लेनी है।
तो देखो, इतना हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे हमने फिटिंग बना ली है, गला बना लिया है और यहाँ पे आर्म होल हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा यहाँ पे बेल्ट कंप्लीट करना है और बस पॉइंट का निशान लगाना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपने बेल्ट के लिए निशान लगाएँगे। तो ऊपर से यहाँ से जो हमारा लंबाई वाला निशान था ना, यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे और साढ़े ग्यारह इंच पर नीचे की तरफ़ निशान लगाएँगे। तो देखो यहाँ से हमने अपना इंची टेप रखा और ये साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। अगर आप लॉन्ग लेडीज़ का बना रहे हो, जैसे कि बहुत ज़्यादा उनकी हाइट है तो फिर आप यहाँ पे बारह इंच पर निशान लगाओगे। अब हम क्या करेंगे, हम तो नॉर्मल लेडीज़ का बना रहे हैं तो इसलिए हमने ये वाला निशान लिया साढ़े ग्यारह इंच वाला। इसके बाद इधर हमको नापना है कि तो कितना है हमारा कपड़ा, ये हमारा पाँच इंच बचा है। इधर हम एक इंच कम कर देंगे तो चार इंच पर यहाँ पे निशान लगाना है। तो अब ये निशान लगाने के बाद यहाँ से यहाँ तक एक लाइन मिला देनी है बराबर से। तो जैसे यहाँ पे एक इंच हमारा बड़ा है, एक इंच इधर कम है तो बस ऐसे हमें यहाँ पे लाइन मिला देनी है, थोड़ी तिरछी आएगी। अब ये लाइन मिलाने के बाद इधर साइड हमें हाफ़ इंच ऊपर की तरफ़ बड़ा करना है, यानी कि हाफ़ इंच लेना है और इधर नीचे की तरफ़ हाफ़ इंच नीचे की साइड जाना है, ऐसे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से यहाँ पे हम ऐसे निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे निशान लगा लिया है अपनी बेल्ट में। गोलाई करना है, यानी कि हाफ़ इंच हमने इधर बढ़ाया है और हाफ़ इंच इधर नीचे की तरफ़ करना है। तो बस ये हमारी बेल्ट कंप्लीट हो गई है। अब हम लोग यहाँ पे बस पॉइंट का निशान लगाएँगे, जिससे कि उसी के अकॉर्डिंग फिर हम यहाँ पे टक्स लगाएँगे। तो ये है हमारा शोल्डर। शोल्डर का बिल्कुल सेंटर लेना है और सेंटर से हम नीचे की तरफ़ नौ इंच पर निशान लगाएँगे अपने बस पॉइंट का। इसके बाद अगर आपको यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैंने आपको बताया ना कि अगर आप जैसे ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो 12 इंच पर लोगे तो वैसे ही यहाँ पे भी करना है। अगर आप ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो फिर हाफ़ इंच यहाँ बड़ा करना है, यानी कि साढ़े नौ इंच पर निशान लगाना है। अब हम इसके बाद ये जो हमने बस पॉइंट का निशान लगाया है, यहीं से हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए यहाँ पे एक टक्स का निशान लगा लेंगे। इसके बाद एक नीचे की तरफ़ ही निशान लगाएँगे। तो डेढ़ इंच छोड़ते हुए ये हमको निशान लगा लेना है। तो ये वाले निशान से हमें डेढ़ इंच छोड़ना है, ठीक है। अब हम एक इधर साइड फिटिंग साइड डेढ़ इंच छोड़ते हुए निशान लगा लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने तीन टक्स लगा लिया है। इसके बाद एक टक्स हम इधर अपने आर्म होल साइड लगाएँगे। तो इधर साइड हमको डेढ़ इंच छोड़ते हुए नहीं, इधर हमने डेढ़ इंच छोड़ा है, लेकिन ये वाले टक्स को हम दो इंच छोड़ेंगे और यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे। तो ये हमारे चारों टक्स कंप्लीट हो गए हैं। तो देखो अब हम इसकी कटिंग कैसे करेंगे, यहाँ से ऐसे पूरा कट कर लेंगे जैसे हम नॉर्मल blouse कट करते हैं। अभी हमको यहाँ पे बेल्ट नहीं कट करना है और ना ही ये हाफ़ इंच अंदर की साइड जो है इसे कट करना है, सिर्फ़ बाहर बाहर से इसे हमको कट करना है अभी।
तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने इसकी कटिंग कर लिया है। अब इतनी कटिंग करने के बाद हम अपना फ्रंट पार्ट निकाल लेंगे और ये है हमारा बैक पार्ट। तो बैक पार्ट की हमें लेंथ कम करनी है क्योंकि यहाँ पे हम एक इंच यहाँ अपने फ्रंट पार्ट से बैक पार्ट को कम रखते हैं। तो बस हमारा ये एक इंच नीचे की साइड ऐसे निशान लगा के कट कर देना है नीचे की तरफ का। तो देखो ये हमने कट कर दिया है। इतना कट करने के बाद अगर आपको गला लेंथ में करना है बैक पार्ट का तो यहाँ पे आप गला बड़ा कर लीजिए, नहीं करना है तो बस इतना ही रहने दीजिए, मुझे बड़ा नहीं करना है, इतना ही रहेगा गला। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, कपड़े के बंद भाग से पाँच चार इंच पर निशान लगाएंगे अपने डॉट के लिए और ऊपर की तरफ भी चार इंच लेंगे, यहाँ पे भी हम डॉट के लिए निशान लगा लेंगे और सेम ऐसे ही हम उधर साइड भी एक निशान लगा लेंगे डॉट के लिए। तो कपड़े के बंद भाग से ही चार इंच लेना है और ऊपर की तरफ भी चार इंच लेना है। तो ये हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग फ्रंट पार्ट देखते हैं। तो ये है हमारा फ्रंट पार्ट, ठीक है। अब हम फ्रंट पार्ट को क्या करेंगे, पहले तो हम इधर से पूरा बराबर कर लेंगे। जैसे कि मैंने बराबर करने के लिए इधर दो सूत का कपड़ा छोड़ा था ना, तो इसको हम बराबर कर लेते हैं। तो ये देखो इस तरह से ये हमने बराबर कर लिया है। बराबर करने के बाद अब हमने ये जो बेल्ट के लिए निशान लगाया ये कट करेंगे और इधर हाफ इंच जो डाउन किया है इसे भी कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमने अपने फ्रंट पार्ट की कटिंग भी कंप्लीट कर लिया है। तो इस तरह से ये हमारे अलग-अलग पार्ट हो गए हैं। जैसे कि हम लोग करते हैं तो इसको हमें क्या करना है, करना नहीं पड़ा है क्योंकि ये हमारे टुकड़े थे ना अलग-अलग, तो वैसे ही हो गए हैं। बस इसमें हमको अब सिलाई लगानी है। तो और यहाँ पे एक काम करना है, जैसे इधर टक्स लगाए सेम ऐसे ही टक्स इधर भी लगाना है। तो बस क्या करेंगे, इसको हम डार्क कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने इधर डार्क कर लिया है। अब डार्क करने के बाद इनको हम इधर साइड छाप लेंगे। तो इस तरह से कपड़े को रखना है बराबर से और इधर ऐसे डब डब कर लेना है। और फिर बस यहाँ पे हमें हल्के हल्के चौक लग जाएगी, उसी के ऊपर से चाक से डार्क कर लेना है फिर से। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये दोनों साइड हमने कंप्लीट कर लिया है अपने डॉट। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है और बैक पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग स्लीव्स कट करना सीखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स स्लीव्स कट करने के लिए क्या करेंगे, जिस भी कपड़े का हमें स्लीव्स कट करना है वो कपड़ा ले लेना है और इस तरह से आप कपड़ा ले लीजिएगा। अब ये जो हमारा कपड़ा है ना, यहीं से हम स्लीव्स निकालेंगे। तो देखो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, ये हमारा कपड़ा इस तरह से लंबाई में है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ये हमने इसको फोल्ड कर दिया है। तो ये हम एल्बो स्लीव्स यहाँ पे बनाएंगे, हमें ना फुल बनानी है और ना ही शॉर्ट स्लीव्स बनानी है। ये हमारी स्लीव्स एल्बो स्लीव्स होगी। तो इस तरह से ये हमने रखा। तो देखो इसको हमको इस तरह से फोल्ड करना है। ये हमने चार परत में कपड़ा रखा है। तो ये देखो इधर बंद भाग है, तो ये हमारे दो परत हो गए और दो परत ऊपर की तरफ ये हो गए।
अब ये दोनों परत ऐसे रखेंगे। रखने के बाद पहले हम कपड़े को दोनों साइड से बराबर कर लेंगे। इस तरह से बराबर कर लेना है। अगर आपका बराबर है तो ठीक है, कोई बात नहीं, आपको बराबर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मेरा छोटा बड़ा है तो यहाँ पे हम बराबर कर लेते हैं। तो इतनी हमारी लेंथ आएगी। तो ये हमारी पूरी एल्बो स्लीव्स जितना कपड़ा है ना, पूरे का स्लीव्स बनाना है। तो देखो, ये हमारी यहाँ से यहाँ तक ग्यारह इंच की है। तो यहाँ पे हमारी ये स्लीव्स कितनी तैयार होगी? साढ़े नौ इंच की, क्योंकि यहाँ पे हाफ़ इंच हमारा शोल्डर साइड जुड़ेगा और हाँ एक इंच हमारा बॉटम में फोल्ड हो जाएगा। तो इस तरह से आपको जितनी भी लेंथ रखनी है, उसमें से डेढ़ इंच प्लस कर लीजिएगा। ज़रूरी नहीं है कि आपको यहाँ पे ग्यारह इंच ही लेना है। एल्बो स्लीव्स आप अगर ग्यारह इंच की बना रहे हो, बारह इंच की बना रहे हो, जितनी भी बना रहे हो, उसमें से आपको डेढ़ इंच प्लस करना है। और फिर यहाँ पे ऐसे लंबाई निकाल लेनी है। अब ये लंबाई निकालने के बाद ये हम कितना लेंगे? ये हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा जाके। तो ये हमारा रहेगा जितना आपका चेस्ट है। चेस्ट का हम चौथा भाग निकाल लेंगे और यहाँ पे निशान लगा लेंगे। तो जैसे कि हमारा चालीस इंच है तो चालीस इंच में हम दस इंच नहीं लेंगे। पूरा यहाँ पे ये लंबाई हम दस इंच नहीं लेंगे। चौथा भाग में फिर हम यहाँ पे डेढ़ इंच कम कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे फिर हमारा डेढ़ इंच में हो जाएगा तो ये हम ले लेंगे साढ़े आठ इंच। इस तरह से ये साढ़े आठ इंच पर निशान लगाना है। अगर बत्तीस इंच का blouse बना रहे हैं तो फिर बत्तीस इंच में हमें यहाँ पे चौथा भाग निकालना है और आठ इंच पर फिर निशान लगाएँगे, ठीक है? अब हमको ये इधर अपनी एल्बो स्लीव से ढाई इंच पर डाउन करनी होती है तो यहाँ पे हमें ढाई इंच पर एक लाइन खींचनी है। अब ये जो लाइन खींचा है, यहाँ से इस तरह से एक लाइन खींच लेंगे। तो ये हमने यहाँ पे एक लाइन खींच लिया है। अब हम यहाँ पे अपनी आस्तीन का सेप देंगे तो इस आकार का सेप देते हैं। तो बस यहाँ पे हमें इस आकार बना देना है। तो ये हमारे आस्तीन का सेप हो गया है। अब इतना करने के बाद आगे की साइड बॉटम का निशान लगा लेना है। तो बॉटम है मेरा साढ़े पाँच इंच, यानी कि जितनी भी आस्तीन की गोलाई है उसका हमें आधा कर लेना है और निशान लगाना है। इसके बाद डेढ़ इंच हम यहाँ पे मार्जिन ले लेंगे। अब ये निशान से यहाँ तक कोने तक बिल्कुल मिला लेना है। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पे निशान मिला लिया है। इसके बाद ये वाले निशान से हम इधर साइड को मिला देंगे। तो इस तरह से ये हमने सारे निशान कंप्लीट कर लिया है। बस अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने अपनी स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अब हमें इसे एक साइड डाउन करना होगा हाफ़ इंच। इस तरह से पूरा ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये हमारी एक साइड से डाउन होगी हाफ़ इंच। इस तरह से हाफ़ इंच पर बिल्कुल सेंटर पर से निशान लगाना है और यहाँ पे ऐसे ही गोलाई कर लेनी है। तो इस तरह से गोलाई करने के बाद बस अब हम यहाँ पे ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमारी स्लीव्स की कटिंग कंप्लीट हो गई है। तो अब हमारे पूरे blouse की कटिंग कंप्लीट हो गई है। हमने फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट और स्लीव्स की कटिंग कर लिया है, लेकिन अभी हमें हुक पट्टी और आई पट्टी कट करना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें पट्टियाँ निकाल लेनी है। जैसे कि आपको पता है कि ये हम blouse बचे हुए कपड़े से बचा, बना रहे हैं तो यहाँ पे हमारे जॉइंट लगा लगा के हम जुगाड़ बना बना के अपना blouse कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से हमें पट्टियाँ, हुक पट्टी और आई पट्टी कट करनी है और बीच में हम जॉइंट लगा लेंगे और फिर ये हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी कंप्लीट हो जाएगी। तो इस तरह से ये हमारा पूरा blouse कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे हमारी पाइपिंग इस कपड़े से नहीं आ रही है तो हम कोई और कपड़ा लगा देंगे, यानी कि इसी के कलर के मैचिंग का लगा देंगे, जिससे कि मतलब देखने में अच्छी लगे। तो मैं यहाँ पे ब्लैक कलर की पाइपिंग लगाऊँगी। तो जब मैं पाइपिंग लगाऊँगी तब हम लोग कपड़े की और एक पट्टी कैसे कट करते हैं पाइपिंग के लिए, तब मैं वहाँ पे आपको बता दूँगी। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। और जहाँ पे भी समझ में नहीं आया है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं आप लोगों को इसका आंसर फिर मैं आपको कमेंट में दे दूँगी जहाँ पे समझ में नहीं आया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.